नमस्कार, मैं अतुल वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका takhatiya finance के इस यूट्यूब चैनल में। सारे लोगों का प्रश्न रहा है कि क्या हम ऐसी चीज़ों को बाई कर लें या अपने पोर्टफोलियोज को बेच दें जो हमारा एक प्रकार का हेज खड़ा कर दे। तो एक चीज़ समझिए कि आ, उसमें एक जो सबसे बड़ा प्रश्न रहा है जिसका हम आंसर देने की कोशिश करेंगे कि गोल्ड अगर आप रखना चाहते हैं और क्या लगता है कि गोल्ड यहाँ से कितना बढ़ेगा। और बहुत सारे लोगों ने व्हाट्सएप पर एक मैसेज चल रहा है कि 2010 से अगर आप गोल्ड के हिसाब से सेंसेक्स को देखो, निफ्टी को देखो तो बराबर का रिटर्न आया, बट वो है नहीं एक्चुअली। तो पहला तो वो व्हाट्सएप जो है वो भी गलत है। लेकिन अगर आप गोल्ड के ऊपर बहुत डिटेल में चर्चा करें और अगर आप पहली बार देख रहे हो इस चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पहले तो ये गुजारिश होगी आपसे। गोल्ड पर शायद इस तरह की बात आपको आज के पहले किसी भी यूट्यूब चैनल पे नहीं मिली होगी, किसी टीवी चैनल पे नहीं मिली होगी, मे बी आज के बाद जरूर आपको देखने को मिले। तो क्या हुआ कि बीच में कई सारे मैसेजेस आपकी साइड से आए, तो हमें भी लगा कि यार गोल्ड के ऊपर एक डिटेल चर्चा करी जाए कि भाई गोल्ड में एक्चुअली हो क्या सकता है। तो गोल्ड को देखिए, जब आप ग्लोबल स्तर पर गोल्ड के जो बहुत लंबे समय से जो लोग ट्रैक करते रहे हैं उनको अगर आप पढ़ेंगे तो कई सारी रिपोर्ट्स आने लगी हैं। तो पहले समझिए कि गोल्ड किस प्रकार का मेटल है। गोल्ड एक ऐसा मेटल है जिसको कंज्यूम नहीं करते। आप एक चीज समझिए, प्राइस जिंदगी भर किसी भी सामान का प्राइस जिंदगी भर कब बढ़ेगा? सिंपल सी बात है, आपके दिमाग में होगा यार ये तो सोना है, सोना का भी कोई भाव होता है, सोना का भाव कहीं कम होता है? नहीं होता ना, सोना है ये तो। मतलब हम लोगों के दिमाग में क्या है कि अगर कोई चीज सोना है तो वो मतलब उसके ऊपर तो कुछ प्योरिटी के लिए हमारे पास है ही नहीं आंकड़े। तो उसके बारे में जब आप डिस्कस करोगे तो जाहिर सी बात है कि आपका बायसनेस हमेशा उसको बाई करने या उसको अपने पास संभाल के रखने पर जरूर है। लेकिन याद रखिए, गोल्ड को आप क्यों रखते हैं? क्या आप गोल्ड को कंज्यूम करते हैं? नहीं, आप सिर्फ उसको ओन करते हैं। फिर से समझिए, आप गोल्ड को कंज्यूम नहीं करते हैं, सिर्फ ओन करते हैं। कोई भी चीज जो सिर्फ ओन की जाती है उसकी वैल्यू तभी तक है जब तक कि उसकी ओन करने से, यानी उसको उसका मालिकाना हक आपके पास रहेगा और उस वैल्यू की को अगले और लोग खरीदना चाहेंगे तब तक उसकी वैल्यू बनी रहेगी। लेकिन कोई भी ऐसी चीज जिसके आप मालिक हैं, कंज्यूम नहीं करते हैं, मतलब कि आज तक जितना गोल्ड खोजा गया और जितना गोल्ड खोजा जाएगा वो आपके जीवन काल के बावजूद भी एक रत्ती कम नहीं होगा, उसी मात्रा में इस यूनिवर्स में बना रहेगा। इसका फर्क समझिए, जैसे कि अब बोला जाता है ब्लैक गोल्ड या फिर क्रूड को बोला जाता है कि ये सोना से भी अच्छी चीज है। क्योंकि जो क्रूड है वो कंज्यूम किया जाता है, आप आज उसको चेंज कर दिए पेट्रोल में, आज उसको चेंज कर दिए डीजल में, और आज आप एक सौ किलोमीटर सफर कर लिए तो आपने खत्म कर दिया है। अब वो वापस से रीजनरेट नहीं हो सकता है, आप उसको कंज्यूम कर रहे हैं। कोई भी चीज जो कंज्यूम की जाती है अगर उसके प्राइस में एप्रिसिएशन हो रहा है, यानी किसी चीज का अगर आप उसको खत्म कर देते हैं, उसका उपयोग करके खत्म कर दिया आपने, अब वो है नहीं उस दुनिया में, उतना जितना भी वो एक लीटर पेट्रोल अगर आपने खर्च किया तो वो खर्च हो चुका है, वो खत्म हो चुका है, वैनिश, अब वो दुनिया में वापस से नहीं है। लेकिन उस तरह के प्रोडक्ट, यानी जो प्रोडक्ट खत्म किए जा सकते हैं, उन टाइप के प्रोडक्ट्स की वैल्यू जब बढ़ती है तो वो कंजम्पशन के ऊपर भी बढ़ती है, और एक लिमिट के बाद अगर वो वैल्यू खत्म होने लगे, यानी उसकी उत्पादन नहीं है, तो फिर उसकी वैल्यू और बढ़ जाती है। तो बहुत सारे लोगों का मानना है कि क्रूड एक अलग चीज है, लेकिन गोल्ड जो होता है ये कंज्यूम नहीं किया जाता, ये सिर्फ ओन किया जाता है। अब ओन का मतलब आप मान लीजिए इस दुनिया में हैं और कल नहीं होंगे, लेकिन आपके पास जितना गोल्ड होगा उसका ओनर फिर कोई और हो जाएगा। मे बी आपके आने वाली जनरेशन उसके ओनर बन जाए, मे बी आपके आने वाली जनरेशन की जगह कोई और उसका ओनर बन जाए, बट ओनर चेंज हो जाएगा। बट वो जो ओनर होगा वो उसको शाम को मतलब डिनर में खा नहीं सकता है, वो उसको कंज्यूम नहीं करने जा रहा है। जो कंजम्पशन है, अब आप में से कुछ लोग इस पे आएंगे तो बहुत रेयर है, बहुत थोड़ी मात्रा है जो इंडिया में बहुत सारे आयुर्वेद में भस्म बनाया जाता है, और मिडिल ईस्ट में भी और अमेरिकन साइड में भी उस गोल्ड को बहुत बार बहुत जगह कंज्यूम भी किया जाता है, बट वो बहुत कम नंबर है। रियल में गोल्ड की प्राइस क्यों अप्रिसिएट किया है पिछले कुछ दिनों के अंदर, उसके पीछे सीधा सा कारण है कि चाइना जो है उसने अपने गोल्ड चेस्ट को बहुत बढ़ा दिया, बहुत बढ़ा दिया, और उसने दुनिया भर का गोल्ड खरीदा, जिससे गोल्ड की प्राइसेज ऊपर की तरफ गई। क्योंकि चाइना खरीद रहा था और डॉलर का डिवैल्यूएशन हो रहा है, को करना चाह रहा है, इसलिए वो माना जाता है कि वो बहुत सारा गोल्ड खरीद के रखा है। और उसके पीछे ये भी माना जाता है कि उनको अपनी जो करेंसी है उसको मजबूत बना के रखना है, क्योंकि वो एक्सपोर्टर है, एक्सपोर्टर है, वो बाहर माल भेजता है, लेकिन वो चाहता है कि डॉलर के संदर्भ में अगर मैं कभी खड़ा होने को देखूं तो कम से कम मेरे पास गोल्ड चेस्ट में होगा तो मेरी वैल्यू बनी रहेगी, अन्यथा उसको अपनी करेंसी को बहुत ऊंचा रखने से कोई लाभ नहीं होता है। लेकिन अब ये यहाँ पे काउंटर समझिए, गोल्ड का प्राइस इसलिए बढ़ा क्योंकि चाइना बहुत खरीद रहा है। गोल्ड का प्राइस दुनिया भर में इसलिए इतना ज्यादा है क्योंकि सभी, सभी जितनी भी सेंट्रल बैंक्स होते हैं सबके चेस्ट में गोल्ड होता है। जितने भी फॉरेन रिजर्व होते हैं दुनिया भर में आईएमएफ के पास, उन सब में जो है गोल्ड होता है। तो अब गोल्ड बेसिकली आपके पहनने के नाते महंगा नहीं होता है, गोल्ड का प्राइस इसलिए महंगा होता है क्योंकि उसको बहुत सारे लोग जोड़ के अपने पास रखते हैं ताकि उनकी जो हेल्थ है, बेसिकली उनकी फाइनेंशियल जो हेल्थ है वो बनी रहे। अब आप पहनते इसलिए हैं क्योंकि गोल्ड एक महंगी वस्तु है, तो आप उसके प्रदर्शन करने के लिए उसको आप पहनते हैं ताकि आपका स्टेटस बेहतर लगे लोगों को। अब अगर एक बात समझिए कि अगर अमेरिका ने एक पल के लिए जरा सा काउंटर समझिए, अब ये जो मैं बात कह रहा हूं ये बहुत सारे रिपोर्ट्स में आना शुरू हुआ है गोल्ड के डिटेल करने के बाद। अब अगर आप एक समझिए कि अमेरिका को कल को थर्ड वर्ल्ड वार करना हो, ये जो छोटा छोटा लड़ाई हो रहा है यूक्रेन में, रसिया में, या फिर आप सोचो ये मिडिल ईस्ट में जो हो रहा है, ये कभी वर्ल्ड वॉर में कन्वर्ट होगा? नहीं होगा। क्योंकि ये जो वार हैं, ये वॉर क्या हो सकता है, ये बेसिकली बहुत बार ये माना जा रहा है कि लॉबिस्ट की न, का नतीजा है, जो बेसिकली आप समझिए कि जो डिफेंस के जो लॉबिस्ट हैं दुनिया भर में बहुत बड़े लॉबिस्ट माने जाते हैं डिफेंस सेक्टर के, वो चाहते हैं कि दुनिया में कहीं थोड़ी सी तो आग जलनी चाहिए ताकि उनका धंधा चलता रहे। तो उसी के परिप्रेक्ष्य में इसको बहुत सारे लोग देख रहे हैं। लेकिन यहाँ से कोई वर्ल्ड वार हो जाएगा इस टाइप का कॉन्सेप्ट नहीं है। लेकिन माना यह जा रहा है कि वर्ल्ड वार अगर होगा तो वो या तो वो फाइनेंशियल फ्रंट पर होगा या वो डिजिटल फ्रंट पर होगा। लेकिन अगर वर्ल्ड वार डिजिटल फ्रंट पे हुआ तो चाइना रसिया उसमें लीड पे रहेंगे, क्योंकि जो चाइना का बक्स हैं, जो चाइना के कंप्यूटर्स हैं, जो चाइना के इंजीनियर्स हैं आईटी सेक्टर के, वो कहीं बेहतर परफॉर्म करते हैं अमेरिका की साइड से। लेकिन अगर अमेरिका को ये वॉर जीतना है तो वो फाइनेंस से जीत सकता है। यानी अगर कोई ऐसा वॉर कल्पना किया जाए तो वो वो ये नहीं हो सकता जो मिडिल ईस्ट में हो रहा है या वो यूक्रेन में हो रहा है। वो तब होगा जो लड़ा जाएगा दो बड़े जाइंट्स के बीच में, छोटे जाइंट लोगों के बीच में वाली लड़ाई वर्ल्ड वार तब हो जाया करती थी, क्योंकि तब अलग प्रकार की संरचना थी आज से सौ साल पहले, लेकिन आज नहीं हो सकती है। तो दो ही फ्रंट पे हो सकती है, या तो वो डिजिटल फ्रंट पर होगी या फिर वो इकोनॉमिकल फ्रंट पर होगी। डिजिटल फ्रंट में हमें चाइना लीड पे रहेगा, इकोनॉमिकल फ्रंट पे अमेरिका लीड में रहेगा। अब अमेरिका अब अमेरिकन वाले कॉन्सेप्ट पे आइए। अगर मान लेते हैं कि गोल्ड आपके चेस्ट में खूब है, अब समझिए जरा सा इस कहानी को, गोल्ड आज की डेट में चेस्ट में क्यों है? वो इसलिए है क्योंकि गोल्ड को फॉरेन रिजर्व के रूप में रखने की स्वीकृति है और आईएमएफ उसको वैल्यू देता है कि अगर आपके पास इतना परसेंट गोल्ड पड़ा हुआ है तो आपकी वैल्यू मानी जा रही है, क्योंकि उसकी एक प्रीसियस मेटल की वैल्यू दी जाती है। लेकिन अगर आप कल्पना करिए कि अमेरिकन साइड से इसको चेंज करने का वो प्रेशर हो और आईएमएफ या बाकी जो सेंट्रल बैंक हैं, या फिर आप ये समझिए कि जो बाकी और सारे वैश्विक स्तर पर जो फाइनेंशियल मैटर देख रहे हैं, वो सब में इसको रिप्लेसमेंट करके कोई दूसरे मेटल्स को डालने की बात चलने लगे, क्योंकि वो भी एक मेटल ही है, gold is also a metal. अब आप मान लीजिए कोई, मैं एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूं, मान लेते हैं कि प्लेटिनम से उसको रिप्लेस किया जाए, तो अगर आप प्लेटिनम से, मैं सिर्फ एक एग्जांपल ले रहा हूं, मे बी कोई और भी मेटल हो सकता है, बट उसके साथ उसको रिप्लेस किया जाए। अब जैसे ही आप उसको रिप्लेस करोगे, होगा क्या, चाइना के पास जो गोल्ड का बहुत बड़ा भंडार होगा उसकी वैल्यू ऑटोमेटिक नीचे चली जाएगी।
अब आईएमएफ अमेरिका की क्यों सुनेगा? क्योंकि आईएमएफ को सारा फंडिंग, डब्ल्यूटीओ को सारा फंडिंग या बाकी जितने बड़ी वैश्विक संस्थाएं उनको सारा फंडिंग कहां से आता है? अमेरिकन साइड से आता है। और इसीलिए डॉलर इतना मजबूत है। बहुत बार ये माना जाता है कि जिस प्रकार का अमेरिका का डेट बढ़ता चला गया है, इसको निपटाने का कुछ ना कुछ तो जुगाड़ खोजना पड़ेगा, क्योंकि अपनी इकोनॉमी इतनी बड़े डेट पे वो बैठा हुआ है कि वो सरवाइव नहीं कर सकता एक लिमिट के बाद। तो कहीं ना कहीं से तो उन्हें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा और उसको करने के लिए मे बी वो एक नया प्रेशियस मेटल क्रिएट किया जाए और उसको सबमिट किया जाए या उसको फॉरेन रिजर्व में रखा जाए, जिसमें अमेरिका के पास जिसका बड़ा चेस्ट क्रिएट किया जा सके, तो फिर वापस से वैश्विक स्तर पर फाइनेंशियल मूवमेंट होने लग जाएगी और उससे अमेरिका को लाभ हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में गोल्ड को अगर आप रिप्लेस करने लगते हैं तो गोल्ड का प्राइस बहुत तेजी के साथ नीचे जाएगा। क्यों? क्योंकि कंजम्पशन नहीं है, खत्म नहीं हुआ है। अगर 100 किलो था तो 99.9 किलो आज भी है। अब वो 99.9 किलो की वैल्यू कम होने लग जाएगी और गोल्ड मार्केट में आना शुरू हो जाएगा। जैसे ही गोल्ड मार्केट में क्यों आएगा? क्योंकि अब वो बेकार हो रही है तो उसको कोई पूछ नहीं रहा है, तो चाइना को भी उसको बेचना पड़ेगा। लेकिन इससे टोटल प्रॉब्लम ये आएगी कि चाइनीज इकोनॉमी काफी बुरी हालात में जा सकती है। तो अगर कुछ ऐसा हुआ उस केस में क्या होगा? उस केस में यही होगा कि जो गोल्ड आप खरीद के रखे रहोगे वो गोल्ड का वैल्यू कहीं ना कहीं डिक्रीज हो जाएगा। तो आप जिस गोल्ड को, सोना को समझते हो कि इसकी वैल्यू कभी घट ही नहीं सकती, उसकी वैल्यू एक क्षण में घटने लग सकती है। जब जब डॉलर छापा जाता था पहले उन्नीस सौ सत्तासी से पहले, तो उसको गोल्ड के साथ लिंक किया गया था। आज वो लिंक नहीं है, लेकिन डॉलर फिर भी चल रहा है दुनिया भर में। आज की डेट में बहुत सारी करेंसीज वो, वो जो है गोल्ड से लिंक्ड नहीं है, लेकिन वो फिर भी उतनी ही वैलिड है और चल रही हैं। तो ये पॉसिबिलिटी है कि कभी ऐसी स्थिति हो जाए तो गोल्ड की वैल्यू को भी कम करके उसको रिप्लेसमेंट किया जाए। और ये बहुत सारी रिपोर्ट्स में ये बातें कही जा रही हैं कि हो सकता है कभी, लेकिन निकट भविष्य में अभी संभव नहीं है, लेकिन हो सकता है 2040, 2050, 2060 सम कभी हो जाए। उस केस में जो आप अपने जनरेशंस को सोच रहे हो कि मैं गोल्ड दे के जाऊंगा और इसकी वैल्यू कभी कम नहीं होगी, वो बिल्कुल गलत हो सकता है। दूसरी, इसलिए आप गोल्ड को तभी तक रख सकते हो जब तक उसकी वैल्यू बनी रहेगी। अब ये मान लेना कि अनंत काल तक गोल्ड की वैल्यू बनी रहेगी, ये संभव नहीं है। दूसरी चीज है कि एक लिमिट के बाद गोल्ड की प्राइस के बहुत बढ़ जाने से अमेरिकन साइड को दिक्कत भी है, चाइना साइड को प्रॉफिट हो जाएगा, और अमेरिका कभी नहीं चाहेगा कि चाइना साइड को इस तरह का कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट बने। उस केस में क्या होगा कि जैसे ही गोल्ड का प्राइस डाउन होगा आपको भी दिक्कत होने लग जाएगी। अब आते हैं गोल्ड के जो तरीके हैं, आप जो अभी लेते हो, जैसे ईटीएफ आप लेते हो वो भी घटेगा, आप फिजिकल गोल्ड लेते हो वो भी घटेगा, बॉन्ड्स लेते हो वो भी घटेगा। चलो मान लेते हैं कि अभी भाई चलो ठीक है 20 साल तो कुछ नहीं होना है, तो 20 साल तो नहीं होगा ना, तो हम 20 साल के लिए ले लें, 20 साल में हम प्रॉफिट बना के निकल जाएंगे, कितना प्रॉफिट बनेगा? अब सिंपल सी बात है, कितना प्रॉफिट बनेगा? क्या 20 साल में 10 गुना हो जाएगा गोल्ड? नहीं होगा, क्योंकि अगर हो गया तो फिर तो पूरा का पूरा दुनिया इकोनॉमी क्रैश हो जाएगा। क्या डबल हो जाएगा गोल्ड?
मे बी मे बी हो जाए अगर सब कुछ बहुत अच्छा रह जाए तो। तो 20 साल में अगर डबल ही आपको करना है तो कितना ज़्यादा स्टॉक पड़ा है जो डबल हो जाएगा 20 साल में, वो तो कोई बड़ी बात नहीं है। 4 साल में, 2 साल में डबल हो जा रहे हैं, तो फिर गोल्ड के पीछे भागने की ज़रूरत ही क्या है। दूसरी बात कि अगर आप एक चीज़ और देखो कि गोल्ड से जुड़ी हुई जो कंपनियां हैं, जैसे मनापुरम हो गई या फिर मुथूट हो गई या सैनको हो गई, या फिर आप, आप बात करिए कल्याण की, या जो भी ज्वेलरी कंपनियां हैं जो गोल्ड में काम करती हैं, जो गोल्ड, गोल्ड पे आपको लोनिंग करती हैं, ऐसी जितनी भी कंपनियां हैं, ये उसकी डायरेक्ट बेनिफिशियल हैं। तो आप गोल्ड खरीद के रख करके अपना 2-4% साल का रिटर्न बनाने की चेष्टा क्यों करना चाहते हैं? कंपाउंड की अगर आप बात करिए तो 10 साल में आपको ज़्यादा से ज़्यादा गोल्ड पे 10-15% का कंपाउंड मिल गया तो वो बहुत बड़ी चीज़ है। ये मतलब मैं सबसे हाईएस्ट लेवल की बात कर रहा हूँ, इससे ज़्यादा हो ही नहीं सकता वाली बात है। लेकिन अगर उससे कम हुआ तो क्या ही फायदा हुआ। वहीं पर अगर आप इस टाइप के स्टॉक रखते हैं जो गोल्ड से जुड़े हुए हैं तो वो आपको ज़्यादा प्राइस पैसा बना के दे देंगे। अब क्योंकि अगर गोल्ड का प्राइस 10% बढ़ गया तो इनका जो नेट वैल्यू है वो बढ़ जाएगा। अभी समझिए कि मान लीजिए कि कोई मनापुरम मुथूट टाइप की कंपनी है, उसने अपने चेस्ट में 100 किलो गोल्ड रखा हो और उसके बेस पे लोन दिया हो। अब आज गोल्ड का प्राइस जो भी हो 70,000 है, वो कल बढ़ के 80,000 हो जाता है, तो मेरे चेस्ट में जो गोल्ड है उसकी वैल्यू ऑटोमेटिकली बढ़ गई ना, क्योंकि मैंने 70,000 पे आपसे लिया था और आपको उसी बेस पे लोन दिया था, बट आज मेरे चेस्ट की वैल्यू 80,000 हो चुकी है। तो रियल बात ये हुआ कि मैं उससे और पैसे बना रहा हूँ। तो कहने का मतलब है, तो अगर आप यही करना चाहते हैं तो आप इस टाइप की कंपनी देख सकते हैं, गोल्ड से जुड़ी कंपनियां। अब जो गोल्ड के प्राइस का एप्रिसिएशन होता है वो जब शेयर प्राइस जो होगा वो उससे कहीं ज़्यादा बढ़ेगा। अगर वहाँ पे 2% बढ़ जाएगा तो ये 5-5 10-10% बढ़ जाएंगे, ये 25-25 50-50% भी शेयर बढ़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ डिमांड सप्लाई का भी चीज़ रहेगा और इनकी नेट वैल्यूएशन पे काफ़ी फर्क पड़ता है। तो अगर आप गोल्ड लेना चाहते हैं तो उससे बहुत अच्छा है कि आप शेयर ले लीजिए गोल्ड से जुड़े हुए। बाकी आपको गोल्ड ईटीएफ, गोल्ड बॉन्ड, ये प्रोडक्ट जो बेचे जाते हैं वो मुख्य इसलिए बेचे जाते हैं क्योंकि बैंक वालों के पास आपको कुछ तो चिपकाना है, वो आपको कुछ तो चिपकाएंगे ही जब आप उनके पास जाएंगे। और वैसे भी उनके पास दुनिया भर के प्रोडक्ट बना के रखे हैं, अगर वो नहीं बेचेंगे तो उनको कमीशन कहाँ से आएगा। तो एक तो इसलिए वो आपको बेचना चाहता है, दूसरा आपका ब्रोकर भी आपको बेचना चाहता है क्योंकि वो भी उसके लिए प्रोडक्ट है और आप नहीं खरीदेंगे तो बिकेगा नहीं। तो आप कंज्यूमर नज़र से देखेंगे तो आपको वो बेचना चाहते हैं, बट एज ए कस्टमर आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, मेरे हिसाब से नहीं लेना चाहिए। उसका कारण यह है कि उस पर कुछ इतना प्रॉफिट बनने का उम्मीद नहीं, और जो आने वाला वक्त है मे बी उस तरह का नहीं होगा। लंबे पीरियड में अगर आप देखेंगे, जो वैश्विक स्तर पर बहुत सारी रिपोर्ट्स चल रही हैं, तो खतरे यहाँ पर भी हैं। और आपके जहन में जो बात है कि सोना है, सोना कहाँ जाएगा, वो तो कभी डूबेगा नहीं, तो वो बात भी निकालिए। आज जो मैंने बात कही है ये बात सिर्फ कपोल कल्पना नहीं है, ये बात बहुत सारे रिपोर्ट्स में है और कभी छोटे-छोटे स्तर पर प्रयास भी किए गए हैं इसके लिए, वो भी वहाँ पर मेंशन्ड हैं, लेकिन बड़े स्तर पर प्रयास नहीं है। लेकिन जो नहीं हुआ है वो नहीं होगा, इसकी संभावना नहीं है। जो नहीं हुआ है उसके होने की ही संभावना होती है ज़्यादा।
तो ये पॉसिबिलिटी है कि कभी हो, आने वाली जनरेशन के लिए हो या आपके हमारे लाइफ टाइम में ही आपको कभी देखने को मिले कि गोल्ड की जगह समथिंग और आया और उससे रिप्लेसमेंट होना शुरू हो जाए, तो वो एक पॉसिबिलिटी रहती है। उम्मीद कर रहा हूँ वीडियो पसंद आई होगी, कुछ नई चीज़ आपको इसमें देखने को मिली, सुनने को मिली। आप पसंद आई तो ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट कीजिए। आप वीडियो को शेयर करेंगे और लोगों के साथ और लोग जुड़ सकेंगे चैनल के साथ, तो दोनों लोग का बेहतर है। और उम्मीद कर रहा हूँ कल के वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।